अस्सलाम बच्चों। पेज नंबर सेवन पे कल हमने जो दो एक्सरसाइजेस की थी, आप I hope आप लोग वो कर चुके होंगे और समझ भी आ चुका होगा। कीप इन माइंड ये काम आपने बुक पे ही रखना है, कॉपीज़ पे नहीं करना। आज हम सी वाली एक्सरसाइज करेंगे। वो कहते this is word structure, आप सिक्स क्लास में भी कर चुके हैं। वो कहते हैं write the letter string that fits all the words in each row. यहाँ पे देखिए उन्होंने टू रोज दी हैं, one and two, one row and the second row. वो कहते हैं जो लेटर्स आप फर्स्ट ब्लैंक में लगाएंगे वही लेटर्स आपको उस रो के बाकी ब्लैंक्स में भी लगाने हैं और वर्ड्स बनाने हैं। तो देखिए फर्स्ट वाले में मैंने क्या किया है, फोर ब्लैंक्स हैं तो मैंने उसमें ई ए वी ई लगा दिया तो वर्ड बन गया L E A V E S leaves. इसी तरह सेकंड में लगा दिया ई ए वी ई तो वर्ड बन गया हेवन। इसी तरह जो बाकी वर्ड्स बच गए हैं आप उसमें यही लेटर्स लगाएं और देखें क्या वर्ड बनता है। सेकंड रो में थ्री ब्लैंक्स हैं तो मैंने उसमें ए टी एच लगाया है तो वो वर्ड बन गया पाथ। सेकंड में लगा दिए हैं वही थ्री ब्लैंक्स में वही लेटर्स लगा दिए हैं तो फादर वर्ड बन गया है। आगे जो वर्ड्स रह गए हैं उनको आप खुद फिल करें। अब नीचे ई वाली एक्सरसाइज में आ जाएं। This is teaser time. वो कहते हैं add one letter to make a word. जैसे थ्री लेटर्स उन्होंने दिए हैं, इसमें कहीं पे भी कोई एक लेटर ऐड कर दें तो एक ऐड करके एक वर्ड बना लें। उन्होंने वर्ड बनाया है P L U G plug. आगे एच ई टी है। It is like it is very interesting अगर आप ये काम खुद करें तो। जैसे मैंने यहाँ पे एच ई टी है तो मैंने ए लेटर ऐड कर दिया तो हीट वर्ड बन गया है। इसी तरह बाकी जो है मैं आपको करवा सकती हूँ, लेकिन अगर आप खुद करेंगे तो you will feel happy कि हाँ you know it is a mental exercise और इसको करने में बहुत मज़ा आता है। तो अगर आप खुद करेंगे, खुद वर्ड बनाने की कोशिश करेंगे तो you will you will feel happy. यहीं पे सेकंड पार्ट है what am आई. इसको मैं रीड कर देती हूँ लेकिन आंसर आप खुद इसके ढूंढिएगा। वो कहते हैं the more you take from me the bigger I get. आप इसमें से जितना निकालें ये उतना बड़ा होता जाता है। उन्होंने यहाँ पे जो वर्ड बनता है उसके लेटर्स को शफल कर दिया है, तो यहाँ पे आंसर में उन्होंने उसको अरेंज करके बना दिया होल, कि एक गड़ा उसमें से जितना ज़्यादा निकालते जाएं वो इतना बड़ा होता जाता है। इंटरेस्टिंग है ना। The second one is it's yours yet others use it more. तो ये एक वो वर्ड है, पजल है। आप इन लेटर्स को रीअरेंज करें और बताएं कि ऐसी कौन सी चीज़ है जिस जो आपकी होती है लेकिन दूसरे इसको ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। आगे कहते हैं I rise and fall without moving. ऐसी कौन सी चीज़ है जो मूव किए बगैर राइज एंड फॉल करती है। तो आज आप ये काम कीजिए और कल मैं आपको इसका आंसर सेंड करूँगी। ओके, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।